हनुमान इसलिए सर्वस्रेश्ष्ट हैं सेवकों में अग्रगण्य है क्योंकि वो कभी यह नहीं कहते कि मैं कौन वो कहते हैं कि मेरी टोटल आउकात यह है कि मैं इनका चेलाओं इनका काम करता हूँ और महर्शी भी उनका परिचे देते हुए यही लिखते हैं कि इतने सारे गुणाय इतनी डिग्रियां लेके नंत में क्या है इनके हैं दूथ मनो जवं मन की गती से चलते हैं मारुतुतुल्यवेगम पवन के इसाब से चलते हैं जितेंद्रियम बुद्ध्यमताम वरिष्ठम आपड़न।ुल्यवेगम वानरों के इूथ मुख्यां हैं यह सारी डिग्री हैं और आखिर में क्या है ऩरी श्री राम अदूत्म हरनम प्रपद्ये मैं स्री राम का दूतुल्य थै कि वेरावन के पुत्र का बद कर सकते थैं लंका को जला सकते थैं तो सीता जी को तुसी स देखिए जलवरत क्यों पड़ी? सभी बाद है भाई? परली बाद तो हनुमान अधुबत है किसी भी संगेटन में काम करो, किसी नौकरी में काम करो इस बात का ध्यान नखना कि उसके कारण तुम हो तुमारे कारण तु है ही पर उसके कारण भी तुम हो मैं देखता हूं लोग मिलते हैं कि I did graduation from Oxford, then I did post graduation from Harvard then working with government of India मैं अखरी बाद सब अच्छी है बागी सब तो ठीक ही थी हनुमान इसलिए सर्वस्रेष्ट हैं सेवकों में ग्रगंणये क्योंकि वो कभी ये नी कहते कि मैं कौन वो कहते हैं कि मेरी टोटल आउकात ये है कि मैं इनका चेलाओं इनका काम करता हूं और महर्शी भी उनका परिचे देते हुए यही लिखते हैं कि इतने सारे गुणाय इतनी डिग्रियां लेके नंत में क्या हैं इनके हैं दूद मनो जवम मन की गती से चलते हैं मारुतुतुल्यवेगम पवन के हिसाब से चलते हैं जितेंद्रियम बुद्धमताम वरिष्ठम है ना वानर यूथ मुख्यम वानरों के यूथ के मुख्या हैं ये सारी डिग्री हैं और आखिर में क्या है श्री राम दूतम शरणम प्रबद्ये मैं श्री राम का दूतुल्यवेगम जब वो माता सीता से मिलने गए तब यूनों ने ये नहीं कहा कि वेल आयम फ्रॉम रीक बोल सकते थे पंच तत्वों में से एक पवन के बेटे हैं वो अंजनी के पुत्र हैं बच्पन में अगनी ने वर्दान दिया कि तुझे कोई आग जला नहीं पाएगी ऐसा अदुबुत तेजस्वी आदमी ये नहीं कह रहा कि मैं ये हूँ क्या अदुबुत पंक्ति गोस्वामीजी ने लिखी है मेरे अंदर से लुख़ती है आपके अंदर भी उठेगी एकई परच Claudia अमा न पुझा कि तू कोण रह एक एक लाइन का परचब रामदूत में मात जानकी माता मेरा इतना परच़ है कि मैं राम काधूत और कसम भी किसी और की नहीं खाई किसी और की कसम खाएं, मा की पिता की नहीं, तो कि राम क्यां काम करते हैं राम दूत में मात जान की, सत्य शपत करुणा निधान की राम दूत में मात जान की राम दूत में मात जान की सत्या शपत करूणा निधान की मुला मुटूद diaper मैं पात जान की सत्या शपत करूणा निधान की यह जो विनम्षत है कि मैं कसमी किन की खारा हुग राम की खारा यही किसी employee को अच्छा employee बनाती है मेरे पिता जी चाहते थे कि मैं आइस बनू कलेक्टर बनू निम्नमध्यमवर गे परिवार का सबसे बड़ा सपना होता है जी लड़का कलेक्टर हो गया जी लड़का कलेक्टर छोरो डंग से इंजीनियर नहीं हुआ कभी हो गया और बुरी बात वो भी पांच चार पास साल सपे लें एकैं दिन में घर अपने थे बोले हम एक महेने के लिए भारत ब्रह्मन पर जा रहे है जा मैं लुक को अनोogens हरा हम वुझ जाएंगा आंकर श्वर जाएंगे करश्वरम जाएंगे परयाग जाएंगे हिलाबाओ जाएंगे तो मैं यह जा हम जांगा, मुझे बता दी कुछ नहीं नहीं टुम तो बड़ आदमीं भाई हम तो मास्टर आदमी हैं दस बारे मास्टर मिल के जाएंगे, मास्टर मतलब प्रोफेसर्स, रिटायर्ड, मैंने का जाएंगे, अरे नहीं हम चले जाएंगे, कोई जरत होगी तो हम तुम तुम्हें फोन कर देंगे, मैंने का ठीके जी, तो मैं उनकी स्टडी में गया, वहां डायरी पर उनने पूरा शड्यूल लिख रखा था, दिनांक इतने मई, सायंग, संध्या, साड़े, पांच बजे, मसूरी एक्सप्रेस से त्रस्थान, मैंने उसकी फोटो कीची, तीन-चार पेज की, अपने मैनेजर को दी कि यार, बाबुजी, माताजी जा रहे हैं, जहां जहां अपने लोगों करा देना, वहार जगे उनको लोग मिल गए, बाबुजी, माताजी, माताजी, बाबुजी, जैसे तुम लोग लगे हैं, वहां मा के पीछे, सब लग गए, तो वह एक महीने बाद लॉटके आए, तो एक दिन मेरा ड्राइवर बोला की, ओ, बाबुजी, पिता जी आपकी ब इसमें नहीं करें, बाब अका, तो जोट बोला होई नहीं सकता, उन्हों वहाँ पात कई उन्हों ही अधुत बाद कईये, अग्शी पर काईये, बाबुजी, मेरी माँ सकता कि देखो, मैई चाहता था लड़का कम की लड़का कम के करें बन जाए, उन्हाता है, यह जाओ ब तो हनुमान को कलेक्टर नहीं बनना, हनुमान को प्रेमी बनना है राम का, ऐसी बड़ी विभूति के संकट हरने का काम मिल जाए, तो भी बड़ी बात है, इसलिए सीता से उनने यह नहीं का कि मैं वायू का पुत्र हूं, जो इस बच्चे ने पूचा है, साथी ने पूचा है कि उठा के लेकर आ सकते ते, नहीं, काम कितना बता है उतना ही, लड़के को देखने वाले आये तो बाप ने का कि बड़ा चाड़ा की बताना, तो लड़का बारवी पास था, बले बिटा, क्या करी है, बले M में, हाइट पांश जास्ति, हाइट कितनी, बले 6.2 इंच, कि बड़ा चड़ा के बताना है, हनुमान को बड़ा चड़ा के नहीं बताना, मैं पवन का पुत्र हूं, अंजणी का बेटा हूं, बच्पन में इस सूरज को खा गया, ने, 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 एक लाइन का परिचे है, राम दूत में मात जान की, सत्यशपत, करुना निदान की, और सीता का भी संकल्ब देखिए, हमारी मा का कल, मुझे किसी ने लिख के बेजा, कि साब बीता जा रहा है, दिन ना सीता पर बोले ना उर्मिला पर, वो बैठी है, ये बात सच है, और इस प्रश्ण को पूछने वाले मेरे भाई, जोगली बात में कहना जा रहा है, अगर जिस मेरी माता में इतना साहस था कि घर में जाडू लगा रही थी, तो भगवान शंकर का धनुष उल्टे हाथ से उठाया और जाडू लगा दी, महराद में देखा कि अरे ये क्या, तो मुझे भी नहीं हिलता, तो मुने लगा कि देवी है, उस दिन उने संक्यल्प किया कि जो इस पर प्रत्यंचा चड़ा देगा, उसे में इस पुत्री का हाथ दे दूँगा, रागे बेंदर आये, श्रम इतने का बेटा, लेट्स ट्राई, और ने ऐसी प्रत्यंचा चड़ाई जो टूट गया, और उसमें भाईसाव और उनके छोटे बाले, परुछ रम ने ना फजीता हो वहाँ लक्ष्मन पैदा खरा देते हैं, उनको देखके डर लगता रहता है कि अब हुआ जगडा, अब हुआ जगडा, अब हुआ जगडा, धनु ही समत्रिपुरारी धनु, गुसाया बुल अच्या धनु है इतनी अदभुत प्रक्रम शीला भगवती, अग इसका उद्देश्य ही है, जब एहंकार से भर कर गया रावन और माता से का कि देख या तो तु मेरा प्रणेश प्रस्ताव स्विकार कर ले ने था मैं तुझे उठा के ले जाओंगा बलपूरवक, तो प्रसंग आता है कि सीता जी ने जिस चटाई पर बैठी हुई थी, उ और कहा कि मूर्ख, तु मुझे उठाएगा, तु इस टुकुडे को पार कर दिखा दे चल, मेरे साथ एक प्रफेसर साहिवा पढ़ाती थी, उननने मुझसे पूछा कि आपको नहीं लगता कुमार जी कुछ ज्यादा हो गई, ने कर नहीं, तिनका रख दिया और रावन पा पार नहीं कर पाया, आमेन कर नहीं, आपने पढ़ाया ना, तिनके को धरकर, त्रण धरी ओट कहत वेदी, सुमर अवदपती, क्या धार्मिक जगे ने सब याद है, सुमर अवदपती परम सनेही, तिनका रख के का पार, अम जो बात कह रहा हूं, वो शायद आपके मन को वो इसलिए नहीं का, क्योंने ये नहीं पता था कि ये कितना बल्शाली है, एक बात आप लोग भूल गए, तिनके को संस्कृत में भूमिज कहते हैं, भूमी से पैदा हुआ, और सीता को संस्कृत में भूमिजा कहते हैं, भूमी से पैदा हुई, एक लड़की अपने पती के साथ भी इतना सुरक्षित अन्भव नहीं करती इतने अपनी भाई के साथ सुरक्षित अन्भव करती है इसलिए उसने कहा कि ये त्रण धरा हुआ है तिनका धरा हुआ है त्रण धरियोट कहत वैदेही शुमरी अवाधपती परमसनेही इसमें एक शब्द है ध्यान से सुनिये वो है परमसनेही ये जो आत्मिश्वास इस्त्री के अंदर आता है या पुरुष के अंदर आता है ये स्नेह के कारण आता है अगर स्नेहन आओ तो नहीं आता है मुझे लोग कहते हैं कि शाषन कब सुद्रेगा सरकारे कब सुद्रेंगी मैं कहता हूँ कि संकट में पढ़ने के बाद जिस आस्था और भरोसे के साथ आप अपने घर में रखे हुए छोटे से एक पत्थर के आगे सिर जुका देते हैं कि भगवान बचा लेना इसी आस्था के साथ जिस दिन भारतिये व्यक्ति न्यायाले में और ठाने में जाना चुलू कर देगा कि यहां पहुँच गया तो बच जाओंगा उत दिन मानना के सरकार में रामराज्य चला है यह सलिए रामराज्य है इसलिए क्या कहते हैं परम सनेही त्रणधरियोट कहत वैदेही सुमिर अवाधपती परम सनेही और यह याद भी दिलाती है कि मूर्ख तुझे इतना पता नहीं है कि तु क्या कर रहा है असमान समझो कहत जान की खल सुधी नहीं रगु बीर पान की असमल समझो कहते हैं कि तुझे रगु बीर के बान की सुध नहीं है मुझे अचाने कि सुम्राना कैस नहीं कह रहा हूँ क्योंकि इससे कुछ समय पहले ही हनुमान आये थे और हनुमान से जवर आवन ने पूछा था कि तु कौन है तो उन्होंने का मैं रगुबीर का बान हूँ तो सीता कहते है कि अभी तो तुरी लंका जला के गया है फिर भूल गया इसलिए कहते है खल सुध नहीं रगुबीर बान की ऐसी सीता